हेलो दोस्तों, मैं हूं राजू और स्वागत करता हूं अपने TheHiddenTalent यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आयुष्मान भारत कार्ड के बारे में। आयुष्मान भारत कार्ड एक फ्री कार्ड है जिसके तहत आप फ्री चिकित्सा का लाभ ले सकते हैं। ये प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत कार्ड बनता है। तो इस कार्ड के थ्रू आप पाँच लाख तक का सालाना फ्री इलाज करा सकते हैं अपने परिवार का या अपना। तो इस योजना का लाभ लेने के लिए सबसे पहले आपको चेक करना होता है कि आप इस योजना में रजिस्टर्ड हैं कि नहीं। इसको चेक करने के लिए मैं आगे स्टेप बताऊंगा कि कैसे हम चेक कर सकते हैं। इससे पहले हम डिस्कस करते हैं कि इसमें और क्या लाभ हैं और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे, इस योजना में पचास करोड़ लोग जुड़ने जा रहे हैं और इस योजना का लाभ लेने जा रहे हैं। और इस योजना के तहत आप पाँच लाख तक का प्रति परिवार इलाज फ्री करा सकते हैं। और इस योजना की अधिक जानकारी के लिए आप मोबाइल नंबर से भी डायल कर सकते हैं। तो एक चार पाँच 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 पे अगर कॉल करते हैं तो आप इस योजना के बारे में अधिक जानकारी पाएंगे, अगर आप इंटरनेट सेवाओं का यूज नहीं कर रहे हैं तो। इस योजना के तहत हमारा जवान आयुष्मान के तहत जवानों के लिए भी फ्री इलाज सुविधा दी गई है, जिसमें कोई लिमिट नहीं होगी। इस योजना के तहत सब कुछ सेम होगा, लेकिन इसमें जो पाँच लाख की लिमिट है वो लिमिट नहीं दी जाएगी। इवन अगर आप अदर कोई बिल्स हैं आपके पास, लाइक आप अचानक कुछ भी आपको होता है, तत्काल सेवाओं का अगर आपके पास बिल है जो आपने किसी भी अस्पताल में मतलब बिल प्राप्त हुए हैं, तो उसका भी आप रिम्बर्समेंट करा सकते हैं, प्रतिपूर्ति। तो अभी इस पे काफ़ी काम चल रहा है, तो ये आगे चल के और बेहतर सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं। और आप इस कार्ड को बनाने के लिए आप अपने नज़दीकी U T I I T S L केंद्र पर भी जा सकते हैं और बनवा कर इसमें पाँच लाख का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं कि इस योजना के तहत मतलब आप पाँच लाख तक का लाभ फ्री प्राप्त कर सकते हैं और आपका इस तरीके से कार्ड बन के आएगा जब आप बनवाएंगे कार्ड। तो ये है संपूर्ण जानकारी इस कार्ड के बारे में। और हम देखते हैं कि हम अपने स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि हम इस योजना में रजिस्टर्ड है कि नहीं, हम इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं या नहीं, तो इसकी डायरेक्ट वेबसाइट है मेरा dot P M J dot G O V dot in, या आप इसी वेबसाइट के through P M J dot G O V dot in के through I am am I eligible option के थ्रू आप चेक कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप एक दूसरे वेबसाइट पे नेविगेट होते हैं जो कि मेरा dot P M J dot G O V dot in है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होता है और देन ये कैप्चा कोड होता है जो कि इमेज फॉर्म में होता है, इसको एंटर करना होता है। उसके बाद आप इस योजना के में अपना नाम चेक कर पाएंगे। बिना आप वेरिफिकेशन, अपना मोबाइल नंबर, बिना अपनी आइडेंटिटी के आप अंदर नहीं जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं राइट साइड में यहाँ पे पूरा इस पर एक्सप्लेन किया गया है क्या क्या इसका फ़ायदा हो सकता है। इतने लोग इसका फ़ायदा ले रहे हैं अभी, लगभग 10 करोड़ लोग इसका फ़ायदा ले रहे हैं। अपने मोबाइल नंबर से आप लॉगिन कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं आप इसमें सम्मिलित हैं या नहीं इस योजना के तहत। और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ लेने के लिए आपको कोई आवेदन करने की ज़रूरत नहीं होती है। डायरेक्टली आपको अगर आपका कार्ड बना है तो आप अपना कार्ड नंबर जो भी उस पर जनरेट होता है उसको लेके अपना आधार कार्ड और राशन कार्ड के साथ डायरेक्ट आप जो भी लिस्टेड हॉस्पिटल्स हैं उसमें जाके कैशलेस इलाज करा सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ कि प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक आप इसका लाभ उठा सकते हैं। तो मैं अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करके कैप्चा कोड करके आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आप इस योजना में आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं या नहीं, आपका नाम इस योजना में है या नहीं। तो मैं अपना मोबाइल नंबर इंटर कर रहा हूँ और इसके बाद मैं ये जो राइट साइड में कैप्चा कोड दिख रहा है इसको इंटर कर रहा हूँ, G N T M A W. अगर ये कैप्चा कोड आपका गलत हो जाता है तो आप दोबारा इंटर कर सकते हैं, दूसरा कैप्चा कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अगर आपने सही लिखा है तो आपका ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं मैसेज यहाँ पे आया हुआ, one time password has been sent to your mobile number ending with double one double three. तो मैं चेक करता हूँ अपना मोबाइल, मेरे पास ओटीपी आया या नहीं अभी तक। तो हाँ, मेरे पास ओटीपी आ चुका है। Let me enter my OTP here. मैं अपना ओटीपी इंटर करता हूँ यहाँ पे और इसके बाद मैं इसको चेक बॉक्स को चेक करूँगा। हाँ, मैं एग्री हूँ टर्म एंड कंडीशंस पे गवर्नमेंट की, और इसके बाद सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पे सबमिट करने के बाद यहाँ पे मुझे अपना स्टेट सेलेक्ट करना होता है, किस स्टेट से मैं बिलोंग कर रहा हूँ, कौन सा मेरा राज्य है। तो मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, तो मैंने यहाँ पे उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किया। और इसके बाद हम सेलेक्ट करते हैं कि किस आईडी के बिहाफ पे हम चेक करना चाहते हैं हमारा नाम है या नहीं, कौन सी आइडेंटिटी आप देना चाहते हैं, लाइक अपना मोबाइल नंबर या राशन कार्ड या एच एच टी नंबर जो कि आपका नंबर जनरेट हुआ है गवर्नमेंट आईडी के थ्रू, या सर्च बाय नेम। तो अगर आपको कुछ भी नहीं पता तो आप डायरेक्टली अपने नेम के थ्रू देख सकते हैं। तो मैं आपको नेम के थ्रू यहाँ पे सर्च करके दिखाता हूँ। अगर आपको एच एच टी नंबर पता, जस्ट एच एच टी नंबर डालेंगे जो कि आपके कार्ड पे लिखा होता है, वो डायरेक्ट यहाँ पे दिख जाता है। और यहाँ पे ये आ, सर्च करने के बाद आपको दिखाता है राइट साइड में पूरा परिवार डिटेल, कितने लोग आपके परिवार में इस योजना के तहत लाभ उठा सकते हैं। तो let me search by name, मैं नाम के द्वारा सर्च करता हूँ। जैसा कि मैं यहाँ पे सर्च करने जा रहा हूँ अपना नाम, मेरा नाम राजू सिंह है और मेरे पिताजी का नाम सूरज पाल है। तो जैसे मैं करेक्ट इन्फॉर्मेशन लिखता हूँ तो खोजता हूँ तो यहाँ पे मुझे लिस्ट हो जाता है। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैं सिर्फ राजू सिंह से सर्च करूँगा तो यहाँ पे मुझे कुछ अलग मैसेज आएगा। यहाँ पे देखिए कुल परिणाम 2460 परिणाम, या इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं परिणाम, परिणाम यहाँ पे जो रिजल्ट जो प्राप्त हुए हमें। तो अगर आप रिफाइन करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो आपका रिजल्ट जो ना 100 या 100 से कम होना चाहिए ताकि यहाँ पे लिस्ट हो सके। तो इसको मोर रिफाइन मतलब और भी ज़्यादा फिल्टर करने के लिए आप जैसे अपना नाम दिए तो पिताजी का नाम भी दे सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे पिताजी का नाम देता हूँ, या आप करेक्ट नेम नहीं डाल पा रहे हैं तो आप यहाँ पे अपने गांव का नाम डाल सकते हैं या अपना पिन कोड डाल सकते हैं। जैसे कि मैं अपना पिन कोड डाल देता हूँ, फिर सर्च करता हूँ तो अभी मेरे पास 19 रिकॉर्ड्स आ गए हैं। तो मतलब यहाँ से मैं 19 से अपना नेम सेलेक्ट कर सकता हूँ। इवन अभी भी मुझे डिफ़िकल्टीज हो रही है, अगर समस्या हो रही पहचानने में कि मेरा नाम कौन है, तो मैं यहाँ पिताजी का भी नाम दे सकता हूँ। तो ये और एक्यूरेट रिजल्ट यहाँ पे मुझे आएगा। तो आप देख सकते हैं मेरे पास सिंगल रिकॉर्ड आ गया, दैट मीन्स कि ये ये मेरा ही है। तो अब मैं इसमें फैमिली डिटेल्स पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं फैमिली डिटेल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ जाती है। एच एच टी नंबर, यही एच एच टी नंबर जो कि हमारे कार्ड पे जनरेट होता है। तो यहाँ पे मेरा नाम और उम्र और सभी चीज़ें ऑलमोस्ट दिखाएगा यहाँ पे, पिताजी और मम्मी जी का नाम। इसके बाद यहाँ राइट साइड में आपको फैमिली डिटेल्स दिखती है। आप यहाँ से ये भी पता लगा सकते हैं कि मेरे फैमिली के किन किन लोगों को इस योजना का लाभ मिल सकता है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरे पिताजी हैं, मेरे भाई हैं और मैं हूँ। तो तीन लोग इस योजना का लाभ उठा सकते हैं और इस H H I H H D number के अगेंस्ट।
और अगर आपको ये एस एस डी नहीं नोट करने, नहीं याद रहता, अगर आप अपना कार्ड डाउनलोड कराना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं, या आप नहीं बनवाना चाहते कार्ड, डायरेक्टली आप इस मैस इसको मैसेज ले सकते हैं किसी भी मोबाइल नंबर पे, और इसको मैसेज लेने के बाद आप उससे डायरेक्ट हॉस्पिटल में शो कर सकते हैं और आपको आधार कार्ड और राशन कार्ड साथ में देना होगा। तो मैं यहाँ पे गेट इन्फॉर्मेशन ऑन एसएमएस करता हूँ। तो जैसे मैंने सेवन टू नाइन ज़ीरो अपना नंबर डाला यहाँ पे, और इसके बाद फिर से मुझे ये कैप्चा कोड राइट साइड वाला डालना होगा। हाँ, ध्यान रहे सही होना चाहिए, अगर गलत हो जाता तो आप दोबारा डाल सकते हैं, वो चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो जैसे मैं सबमिट करूँगा तो आप देख सकते हैं मैसेज आ गया, S M S has been sent to your mobile number ending with double one double three, thank you. तो ये मैं देख रहा हूँ, हाँ मेरे मोबाइल में ये मैसेज आ भी चुका है। तो इस तरीके से आप अपना मतलब मैसेज ले सकते हैं अपने मोबाइल में। तो जैसे आप मैसेज आपके मोबाइल में आएगा तो ये आ, कुछ N H A S M S करके मैसेज आएगा और इसमें लिखा होगा this P M J family can obtain cashless treatment at any empanelled hospital S S S E S S E C C H H I D, और वहाँ पे आपकी S E C C H H I D जो है ना मेंशन होगी वहाँ पे। तो आप चाहें तो इसकी इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं कि कैसे क्या हम इसकी योजना का लाभ ले सकते हैं, क्या क्या ज़रूरत होती है हमें आ, इस कार्ड को बनवाने के लिए या इस योजना का लाभ लेते समय क्या क्या हमें ज़रूरत पड़ सकती है और और भी अदर वे क्या हैं, किस तरीके से हम लाभ ले सकते हैं। तो जैसा देख सकते हैं यहाँ पे नंबर मेंशन है वन फोर फाइव फाइव फाइव। तो एक और सूचना इसी के साथ मैं दिखा देता हूँ, अगर आप आधिकारिक यूज़र हैं इस कार्ड को डाउनलोड करने के लिए तो आपको यूज़ करना होगा बीस dot P M J dot G O V dot in website. यहाँ से आप डायरेक्टली अपना कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं या किसी और का कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बट इस पोर्टल को एक्सेस करने के लिए आप beneficiary इंफॉर्मेशन सिस्टम में रजिस्टर्ड होने चाहिए। ये जनरली जो हमारे पंचायत असिस्टेंट यूज़र हैं या CSC यूज़र्स हैं उनके पास इसका एक्सेस होता है, वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड होते हैं। देन वो अपना मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड डालते हैं तो इन हो जाते हैं इस वेबसाइट में, क्योंकि उनका मोबाइल नंबर गवर्नमेंट रिकॉर्ड में ऑलरेडी रजिस्टर्ड होता है। They can access this website और फिर वो आपका कार्ड कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। तो इस तरीके आप इस कंप्लीट फ्री योजना का लाभ उठा सकते हैं और अपना नाम चेक करके आप जा सकते हैं। आजकल तो मैं देख रहा हूँ कि गांव पे गवर्नमेंट जो ना कैंप्स लगवा रही है और गांव-गांव अपनी व्हीकल, फ्री व्हीकल भेज रही है और फ्री में आपको जो ना खाना पानी सब कुछ होता है, आपका किराया भाड़ा सब कुछ गवर्नमेंट दे रही है आपको, और आप सिंपली जाके अपना इलाज फ्री में करा सकते हैं। तो ये पूर्णतया फ्री है, यहाँ तक कि आपको घर तक की सेवा दी जा रही। तो आप बिल्कुल मैं इस योजना का लाभ उठाएं और आगे भी उठाते रहें। और हाँ, एक महत्वपूर्ण योजना सूचना इसके लिए है कि आप जब इसमें रजिस्टर्ड होते हैं तो हर साल कोशिश करें कि आप इस योजना का लाभ उठाएं ताकि आपका कार्ड एक्टिवेट रहे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप इस योजना का लाभ आगे उठाएंगे। तो जै अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, आप नहीं चेक कर पा रहे हैं, कोई भी दिक्कत है, तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपको फिर से हेल्प करने की कोशिश करूँगा। तो thank you, thank you for watching my video. Please like, share and subscribe.